सबको ओम शांति। भारत में किस फसल का उत्पादन सर्वाधिक है? तो आप देखिए कि विश्व में अलग अलग देशों में अलग अलग फसलों का उत्पादन होता है। तो ये सब सारे फसलों को नोट कर लीजिए जो भारत में सर्वाधिक होती हैं। देखिए चावल, भारत में जो चावल है वो कई राज्यों में कई बार बोया जाता है, पश्चिम बंगाल और असम वगैरह में, इसलिए इसका उत्पादन सर्वाधिक होता है। और आलू का खाने वाला भाग जड़ है या तना है? तो आलू एक तना है क्योंकि इसमें आँख भी होती है और इसमें तने के सारे गुण पाए जाते हैं, इसलिए आलू क्या है, एक तना है। कई चीज़ें ऐसी हैं जो तने के रूप में होती हैं और लेकिन मिट्टी के भीतर होती हैं, लेकिन शकरकंद जड़ है। भारत के किस राज्य का सर्वाधिक नगरीकरण हुआ है? तो देखिए नगरीकरण मान होता है कुल जनसंख्या में नगर में रहने वालों का अनुपात को क्या कर कहते हैं, नगरीकरण, या जिसमें नगर में ज़्यादा लोग रहे। तो गोवा एक भारत का ऐसा राज्य है जिसका नगरीकरण सर्वाधिक हुआ है। वो कई बार ये I S P C S में आ चुका है, इसलिए इसे विशेष ध्यान दें आप लोग और इसे नोट कर लें और हमेशा मेमोरी में रखें। गोवा के बाद दूसरा सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है। देखिए जिसमें रहने वाले लोगों का प्रतिशत सर गोवा के बाद दूसरे नंबर पर है, तमिलनाडु है। तो गोवा प्रथम पर याद रखिए, तमिलनाडु को द्वितीय पर रखिए। और एक चीज़ और याद रखना है कि किस राज्य में सबसे कम नगरीकरण हुआ है, इसे भी आप लोग याद रखिए। तो ये तो रहा वो हो गया तमिलनाडु। तो द्वितीय नंबर पर या जिसको सेकंड प्लेस है तमिलनाडु का नगरीकरण में, इसे विशेष याद रखें। और किस प्रदेश का नगरीकरण स्तर सबसे कम है? और दूसरा आपको बता दें कि उस प्रदेश का जनघनत्व बहुत ज़्यादा है। तो देखिए दोनों चीज़ होता है, नगरीकरण कम रहेगा, गांव में रहने वाली जनसंख्या में बच्चे ज़्यादा होते हैं बनिस्बत शहर वालों के। तो बिहार, बिहार का नगरीकरण सर्वाधिक कम है, माने सर्वाधिक वहाँ की जनसंख्या गांव में ही रहती है। अब अगला प्रश्न है, विश्व के किस देश में नहरों का सबसे बड़ा जाल है? माने विश्व के किस देश में सबसे ज़्यादा नहरों का विस्तार पाया जाता है? और इस संदर्भ में आपको बता दें कि भारत एक ऐसा देश है जहाँ पर प्राचीन काल से ही नहरों का विकास किया गया है। वास्ते नहीं नहरों का विकास है, लोग जन कल्याणिका में नहरों का बड़ा स्थान था, तो ये भारत में ही है। मुगल काल, सल्तनत काल और उसके पूर्व भी बहुत सारे राजाओं ने नहरें और तालाब वगैरह खुदवाए थे। ये अशोक के काल से ही इसका इतिहास मिलता है, माने बहुत लंबा इतिहास है इसका।
और सिंधु घाटी सभ्यता के पूज्य वृक्ष का क्या नाम? पूज्य वृक्ष माने जिसकी सब लोग पूजा करते थे। तो आप देखेंगे कि पीपल एक ऐसा वृक्ष है जिसके पत्तों के बहुत सारे आकार सिंधु घाटी सभ्यता में मिलते हैं और इसे बहुत सारे जगहों पर देखा गया, इसलिए पूज्य वृक्ष से माना जाता है पीपल को। और भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण ने भी यही बात कही कि वृक्षा नाम अस्वस्थ है, वृक्षों में मैं पीपल का वृक्ष हूँ। और जलियांवाला बाग की घटना किस सन में हुई थी, वो आपको सन बताना है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड जिसमें जनरल डायर ने गोली चलवाई थी और बहुत सारे लोग मारे गए थे, तो एक जघन्य कांड था जिसकी जितनी निंदा की जाए उतनी कम है, लेकिन ये कब हुआ था समय बताना है। तो उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, आ, मुझे लगता है तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को था जिस समय जलियांवाला बाग की घटना हुई थी। आप लोग जरूर इसको कमेंट करें कि सही तिथि क्या है। और महाभारत का प्राचीन नाम क्या है? महाभारत के कई नाम हैं, भारत, महाभारत, और इसे पहले प्राचीन काल में जय संहिता के नाम से जाना जाता था, जिसको इस ग्रंथ के शुरू में ही कहा गया है कि जयम उदीरयेत, तो जय संहिता थी। व्यास जिसके रचनाकार रचयिता है और ये जय संहिता के नाम से प्रसिद्ध थी। डॉक्टर अंबेडकर की जन्म तिथि क्या है? वैसे बहुत सारे लोगों को पता है और पूरे देश में मनाया जाता है, इसका विश्वव्यापी धीरे धीरे प्रचार हो रहा है। जो लोग भी स्वतंत्रता, क्षमता और आदर्श को मानते हैं, संवैधानिक मूल्यों में आस्था रखते हैं, ऐसे लोग जरूर ही उनके जन्मदिन को मनाते हैं और बड़े धूमधाम से। तो ये चौ ये शुभ दिन है चौदह अप्रैल को। चौदह अप्रैल के दिन डॉक्टर अंबेडकर जी के जन्मदिन हुआ था और यह विधिवेत्ता और प्रथम भारत के कानून मंत्री भी रहे। तो धन्यवाद, आपने देखा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों।